गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम पढ़ने जा रहे हैं ब्लड। और जैसा कि आप जानते हैं जो ब्लड है इसको हम क्या कहते हैं, रक्त। तो ब्लड या रक्त या शोणित, ये आज हम पढ़ने वाले हैं। और जो ब्लड है इसको हम रिवर ऑफ लाइफ भी कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? River of life. इसका मतलब आप जानिए कि जीवन की जो सरिता है वो कौन है? ब्लड है हमारा। तो सबसे पहले बात आती है कि ब्लड वास्तव में है क्या। तो ब्लड को समझने के लिए मैंने इसके एब्स्ट्रैक्ट लिखे हैं। आप देखिए, ब्लड का मतलब होता है कॉम्प्लेक्स लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू। इसका मतलब है कि ब्लड क्या है? एक जटिल तरल संयोजी ऊतक है। संयोजी का मतलब आप जानते हो जोड़ने वाला। तो सारे बॉडी के सभी ऊतकों को आपस में जोड़ने वाला एक ऊतक है, वो कौन है? ब्लड है। और इसको हम एक तरह का तरल मानते हैं। और ये तरल जो है वह कैसा है? शान है, यानी इसमें विस्कोसिटी होती है। तो इसको हम ये भी कह सकते हैं कि ये शान तरल है। तो blood, what is blood? Blood is a complex liquid connective tissue and also a viscous fluid. अगर इसकी बात मैं करूं कि इसका कलर कैसा होता है, तो कलर आपने देखा रेड, रेड का मतलब लाल रंग का होता है, सभी जानते हैं लाल कलर का होता है। और क्यों होता है ये भी हम सब जानते हैं, हीमोग्लोबिन पिगमेंट की वजह से। और यही कारण है कि ब्लड जो है हमेशा अपारदर्शी होता है। अपारदर्शी का मतलब जानते हैं आप, जिसके आर पार कुछ दिखाई नहीं दे, अर्थात ब्लड से आपने एक पॉट, किसी बर्तन में आपने ब्लड को भर लिया है तो ब्लड से होकर के आप किसी दूसरी चीज़ को नहीं देख सकते। तो इसका मतलब हुआ कि यह अपारदर्शी है। इसकी प्रकृति के बारे में बात करते हैं। नेचर कैसा है? एल्केलाइन। एल्केलाइन को आप बोलते हो क्षारीय, और क्षारीय का मतलब आप जानते हैं कि जिसका पीएच जो वैल्यू है वो एबो 7 हो, वो किस में आता है? क्षारीय पैरामीटर में आता है। तो इसका जो पीएच है ये क्षारीय क्यों है? क्योंकि ब्लड का पीएच 7.4 ये इसका पीएच होता है, इस वजह से इसकी प्रकृति कैसी होगी? क्षारीय होगी। अब मैं अगर बात करूँ वॉल्यूम की, अर्थात एक स्वस्थ मानव में कितना ब्लड उसकी बॉडी में होता है, तो एक एडल्ट मैन में 5 से लेकर 5.5 लीटर तक ब्लड का आयतन होता है, या मैं कहूँ ब्लड की मात्रा होती है। अगर हम एक स्वस्थ मानव के शरीर के बॉडी वेट से अगर इसको निकालें कि एक स्वस्थ मानव शरीर के बॉडी वेट यानी शरीर भार का कितना परसेंट ब्लड होता है, तो ये आता है 7 से लेकर 8% तक उसके बॉडी के टोटल वेट का ब्लड होता है। अगर हम ये देखें कि भाई ब्लड जो है एक लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू है, तो इसके निर्माण की प्रक्रिया जो है उसको क्या कहेंगे? तो इसके निर्माण की जो प्रक्रिया है, इसके बनने की जो प्रक्रिया है, जो इसके निर्मित होने की प्रक्रिया है, निर्माण का जो प्रोसेस है, निर्माण प्रक्रिया, उसे हम कहते हैं क्या? हीमोपोइसिस। क्या कहते हैं भाई? हीमोपोइसिस कहते हैं। ओरिजिन की बात अगर हम करें, अर्थात इसकी उत्पत्ति कहाँ और कैसे होती है, तो उत्पत्ति की बात करें तो आपने देखा था कि तीन तरह की डर्म बनती है, एक्टोडर्म, मेसोडर्म, एंडोडर्म। तो ये मेसोडर्मल इन ओरिजिन होता है और मेसोडर्मल इन ओरिजिन होता है, लेकिन एक स्वस्थ मानव की बात हम करते हैं कि भाई इसमें ब्लड जो है मेसोडर्मल ओरिजिन है, लेकिन ये बनता कब है? तो ये बनता है आफ्टर फर्टिलाइजेशन, जब जाइगोट इम्प्लांट हो जाता है यूट्रस में, और उसके जो सेकंड मंथ होता है या एम्ब्रियो के डेवलपमेंट की स्थिति में, तो उस समय हम इसको देखते हैं। तो मैं यहाँ पर इसके ओरिजिन की चर्चा करूंगा कि ओरिजिन किस समय कैसे होता है। तो जो सेकंड मंथ होता है, सेकंड मंथ का मतलब दूसरा महीना, जब एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट का चल रहा होता है, ये कौन सी स्टेज हो गई? एम्ब्रियोनिक स्टेज हो गई, यानी सेकंड मंथ एम्ब्रियोनिक स्टेज जो है उस समय अगर हम बात करें कि इसका ओरिजिन किससे होता है, तो हमें मालूम होना चाहिए कि ये यॉक सैक से होता है। यॉक सैक से ये होता है प्लेसेंटा के अंदर। और अगर हम बात करें सेकंड मंथ तक तो इसका होगा, और second month to fifth month जो एम्ब्रियोनिक कंडीशन है उस समय इसका निर्माण किसके द्वारा होगा? तो इसमें प्राइमरी रोल जो होगा वो लीवर का होगा, और जो सेकेंडरी रोल है वो स्प्लीन का होगा, और जो टर्सरी रोल है वो आपके थाइमस ग्लैंड का होगा। तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि ये जितने मैंने एग्जाम्पल लिखे ये सारे के सारे ब्लड के ओरिजिन के लिए जिम्मेदार हैं, यानी यहीं पे ब्लड सबसे पहले बनता है। अगर हम बात करें एडल्ट स्टेज की, तो एडल्ट जो स्टेज है, या मैं कहूँ आफ्टर जन्म के बाद, या मैं कहूँ कि इस दुनिया में आने के बाद जब ब्लड बनता है बॉडी में तो ये ऑर्गन्स नहीं रेस्पॉन्सिबल है। इसके लिए क्या होती है? इसके लिए होती है रेड बोन मेरो। इसमें बनता है भाई रेड बोन मेरो। और रेड बोन मेरो को आप हिंदी में क्या कहते हो? लाल अस्थि मज्जा कहते हो। और ये जनरली किसमें होती है? हमारे बॉडी की सबसे बड़ी हड्डी, longest bone of human body, femur. तो फीमर में जो रेड बोन मेरो है वहां पर ब्लड का ओरिजिन होता है। तो ये इसके ओरिजिन की बात हो गई। अलग अलग अवस्थाओं में, अलग अलग ऑर्गन्स में, अलग अलग टिश्यूज में जहां ये बनता है वो हमने देखा। अब हम देखते हैं कि ब्लड जो है इसको हमने रिवर ऑफ लाइफ कहा है, और रिवर का मतलब सरिता होता है, नदी होती है। तो हमारी पूरी बॉडी में ये सर्कुलेट होता रहता है, घूमता रहता है, ये बहता रहता है। तो इसको बहाने के लिए जो जिम्मेदार ऑर्गन है उसका नाम क्या है, जो इसकी पंपिंग है वो किसके द्वारा होती है? हार्ट के द्वारा होती है। और हार्ट को आप क्या कहते हैं? हार्ट को आप कहते हैं हृदय। तो हृदय के द्वारा एक ऐसा फ्लूइड जिसको कि पूरी बॉडी में पंप किया जाता है, जो कि लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू से मेडअप है, जो कि एक तरह का विस्कस फ्लूइड है, उसे ही हम क्या कहेंगे? ब्लड कहेंगे, रक्त कहेंगे, शोणित कहेंगे। अब हम बात करते हैं इसके कंपोजिशन की। तो कंपोजिशन की यदि चर्चा हम ब्लड की करें तो इसमें मेजर कंपोनेंट आपको दो नजर आएंगे। कंपोजिशन का मतलब क्या होता है भाई? संगठन होता है, यानी कि किससे मिलकर बना हुआ है। तो ये जो संगठन है इसकी बात करें तो यहाँ हम दो देख सकते हैं पैरामीटर्स की दो कंपोनेंट इसके होते हैं। एक कंपोनेंट जो है प्लाज्मा और सेकंड कंपोनेंट है वो ब्लड कॉर्पसल्स होती है। जो प्लाज्मा है इसको आप समझिए कि ये लिक्विड या मैं कहूँ तरल फॉर्म में होने वाला, मिलने वाला कंपोनेंट है, यानी तरल अवस्था जो ब्लड की होती है उसे हम कहते हैं क्या? प्लाज्मा। और जो ये है ये ठोस कणिकाएं होती है या मैं कहूँ सॉलिड स्ट्रक्चर होता है। तो ये जो कणिकाएं हैं जो कि प्लाज्मा के अंदर तैरती रहेंगी वो क्या है? वो है आपके सॉलिड स्ट्रक्चर जो कि ब्लड प्लाज्मा में फ्लोट करती रहती है, तो उसे हम कहते हैं ब्लड कार्पोसल्स। अब हम क्या है कि ये इनिशियल जो चर्चा हुई मोटी मोटी ब्लड की, अब हम ब्लड के कंपोजिशन में प्लाज्मा देखते हैं कि वास्तव में प्लाज्मा क्या होता है। तो देखिए हम प्लाज्मा को पढ़ते हैं।
अब देखिए हम प्लाज्मा पढ़ने वाले हैं और आपको मालूम है कि ब्लड के दो कंपोनेंट हो गए, एक प्लाज्मा हो गया, एक ब्लड कार्पसल्स हो गई। अब सबसे पहले हम अगर बात करें प्लाज्मा की, तो प्लाज्मा में देखिए मैंने लिखा है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है, यानी एक ऐसा तरल है ये। और इसके बाद में इसका कलर की बात करें तो हल्का पीला होता है ये, और हल्का पीला कलर जो है इसके द्वारा इसको पहचाना जाता है। एल्केलाइन नेचर होता है, अर्थात ये क्षारीय तरल है। क्यों? क्योंकि इसका पीएच जो है 7.3 टू 7.5 के बीच में होता है। इसका पीएच कितना होता है? 7.3 टू 7.5। और उसके बाद में हम देखें तो टोटल वॉल्यूम ऑफ ब्लड, जितना ब्लड होता है उसका 55%, उसका 55% क्या होता है? प्लाज्मा होता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे आपने देखा कि कुल रक्त के आयतन का लगभग 55% जो है ब्लड का प्लाज्मा होता है। इसके बाद में हम देखते हैं कंपोजिशन। कंपोजिशन का मतलब होता है संगठन। और पहले हम ब्लड का संगठन पढ़ रहे थे जिसको दो भागों में हमने बांटा, एक को मैंने प्लाज्मा कहा है और दूसरे को मैंने ब्लड कार्पसल्स कहा है। लेकिन यहाँ आप देखिए कि कंपोनेंट्स जो हैं हमने ये ब्लड के पढ़े, लेकिन अब मैं ब्लड में जो प्लाज्मा है उसका कंपोजिशन पढ़ने जा रहा हूँ, जहाँ मैंने लिखा है not stable, अर्थात ये कभी भी स्थायी नहीं होता। स्थायी क्यों नहीं होता? स्थायी नहीं होता क्यों नहीं होता? इसके पीछे रीजन ये है कि ब्लड में जब हार्मोन्स मिलते हैं या फिर गैसेज मिलती हैं या फिर उसमें प्रोटीन्स होती हैं या फिर जो कार्बनिक अकार्बनिक घटक होते हैं या वाटर कंटेंट है उसकी कंसंट्रेशन अगर एक लेवल से ऊपर नीचे होती है तो इसका कंपोजिशन जो है प्लाज्मा का जैसा हम पढ़ रहे हैं वैसा नहीं हो पाता, इसलिए हम टेंटेटिवली इसका कंपोजिशन पढ़ते हैं। अब हमने ये जनरल बातें इसकी देखी, तो अब हम क्या करते हैं, अब हम इन जनरल बातों के साथ साथ प्लाज्मा का जो कंपोजिशन है उसको डिटेल में पढ़ते हैं। तो इसको डिटेल में पढ़ने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ पॉइंट लिखे हैं। पॉइंट आप देख रहे हो, ये आपका प्लाज्मा हो गया और इस प्लाज्मा को मैंने यहाँ पर डिवाइड किया इसमें पहले घटक में और दूसरे घटक में और तीसरे घटक में। ये तीन घटक मैंने लिखे हैं यहाँ पर, लेकिन इनके साथ में मैंने एक चौथा घटक और लिखा है जो मैंने अदर्स के रूप में लिखा है। तो ये चार घटक हो गए कुल मिलाकर के। अब इन चारों घटकों को मैं देखता हूँ कि सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो प्लाज्मा है उसका जो मेजर पार्ट है वो जल से बना हुआ है, और ये जो जल से बना हुआ पार्ट है ये कितना होता है, 90 से लेके 92%, 90 टू 92% तक वाटर होता है किसमें, प्लाज्मा में। अच्छा, इस वाटर का काम क्या है, इस वाटर का काम क्या है, तो इसके लिए आपको मालूम होना चाहिए कि जो ब्लड प्रेशर है इसका कार्य मैं यहाँ पे लिखता हूँ, इसका क्या काम है, वाटर क्या काम करता है, जो ब्लड प्रेशर है और आयतन है ब्लड का, उसको कंट्रोल करके रखता है। वाटर जो है, जल का जो प्रतिशत है जो कि प्लाज्मा में आपको मिल रहा है, ये क्या करता है, रक्त दाब को और जो ब्लड का आयतन है उन दोनों को क्या करता है, ये नियमन करता है, कंट्रोल करता है, साथ में उसका परिवहन करता है। अब नंबर 2 पे हम देखते हैं कि भाई इसमें कार्बनिक घटक होते हैं। ऑर्गेनिक का मतलब क्या होता है, कार्बनिक घटक। और कार्बनिक घटक जो है वो कौन से हैं, तो कार्बनिक घटक में मुख्य रूप से हम प्रोटीन्स पढ़ते हैं जो कि प्लाज्मा में इन्वेड है। अब जो प्लाज्मा में प्रोटीन्स मिलने वाली है उसमें मैंने यहाँ पर 4 प्रोटीन लिखी है। पहली प्रोटीन मैंने एल्बुमिन लिखी है, सेकंड प्रोटीन मैंने ग्लोब्यूलिन लिखी है, थर्ड वाली मैंने फाइब्रिनोजन लिखी है और फोर्थ वाली मैंने लिखी है प्रोथ्रोम्बिन। अब यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि जो प्लाज्मा प्रोटीन है सबसे ज़्यादा कौन सी मिलती है, तो सबसे ज़्यादा जो प्लाज्मा प्रोटीन है वो एल्बुमिन मिलती है और इसका जो परसेंटेज है वो कितना है, 4.5% तक ये मिलती है। एल्बुमिन जो है एक मेजर प्रोटीन है और बहुत ज़रूरी है क्योंकि बॉडी में जो ऑस्मोटिक प्रेशर है उसको जनरेट करना, उसको मेंटेन करने का काम कौन करती है, एल्ब्यूमिन करती है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो ऑस्मोटिक प्रेशर जो होता है, ऑस्मोटिक प्रेशर जो होता है, यानी जिसको आप क्या बोलते हो, प्रासरण दाब, प्रासरण दाब। तो हमारे बॉडी में जो प्रासरण दाब है उसको नियमित और नियंत्रित करने का काम या उत्पन्न करने का काम कौन करती है, एल्ब्यूमिन करती है। उसके बाद में अगर हम देखें अगली प्रोटीन जिसका नाम है ग्लोब्यूलिन, और ग्लोब्यूलिन की बात करें तो ये कितना परसेंट होती है, ये होती है भाई 2.5%। ये कितनी होती है, 2.5%। और जो ग्लोब्यूलिन है, जैसा ही आपको ग्लोब्यूलिन टर्म ध्यान में आता है तो आपको सीधा अपनी प्रतिरक्षा पे पहुंच जाते हो, क्योंकि इम्यूनोग्लोबुलिन्स आपने बहुत सारी पढ़ी है। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारे प्लाज्मा में मिलने वाली एक ऐसी प्रोटीन है जो कि एंटीबॉडी फॉर्मेशन करती है। एंटीबॉडी फॉर्मेशन यानी प्रतिरोधी तैयार करती है, एंटीबॉडी फॉर्मेशन का काम करती है या एज ए एंटीबॉडी के रूप में काम करेगी, और जिससे कि शरीर का जो इम्यून सिस्टम है वो ठीक से काम करे, तो ये रक्षा पंक्ति तैयार करने वाला काम करती है कौन, ग्लोबुलिन प्रोटीन। उसके बाद में आप देख पा रहे हैं थर्ड प्रोटीन जिसको मैंने लिखा है क्या, फाइब्रिनोजन लिखा है। और फाइब्रिनोजन, और जो फाइब्रिनोजन है इसका अगर मैं कंटेंट देखूं तो 0.3% होती है। और प्रोथ्रोम्बिन इसको मैं साथ पढ़ूंगा, क्यों, क्योंकि ये भी एक जैसे नेचर की है। तो ये जो दोनों प्रोटीन है, ये वाली और ये वाली, इन दोनों प्रोटीन्स का काम क्या है, इन दोनों प्रोटीन्स का काम है अगर कभी इंजरी हो जाए, अगर कभी इंजरी हो जाए तो ब्लड को क्लोट करने का काम करती है। इसलिए मैं कहूँ कि ये ब्लड क्लोटिंग प्रोटीन है और हम इसे इस तरह से समझ सकते हैं कि साहब ये रक्त का थक्का बनाने वाली प्रोटीन है। कौन कौन सी? फाइब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन, जो कि किसमें मिलेगी? ये मिलेगी आपके प्लाज्मा में। और ये कौन सा घटक बनाती है? ये बनाती है ऑर्गेनिक घटक, ऑर्गेनिक कंपोनेंट या कार्बनिक घटक, क्योंकि इन सब के अंदर कार्बन है। अब हम देखते हैं इसका थर्ड जो मेजर कंपोनेंट है वो क्या है? इनऑर्गेनिक कंपोनेंट है। और इनऑर्गेनिक कंपोनेंट को आप क्या कहते हैं? अकार्बनिक घटक। और अकार्बनिक घटक में अगर हम देखें, अकार्बनिक घटक में देखें तो ऐसे देखेंगे जिनमें कि आपको हम कहें कि जो बॉडी के पीएच के लिए, विलय विभव के लिए, जो बॉडी का पीएच है उसको रेगुलेट करने के लिए बहुत सारा आयनिक बैलेंस बनाना होगा। और वो प्लाज्मा में जो आयनिक बैलेंस बनाता है मुख्य रूप से इसमें क्या होता है, सोडियम के लवण होते हैं, जिसमें कि सोडियम क्लोराइड मैंने लिखा है, सोडियम बाइकार्बोनेट लिखा है। इसके साथ में यहाँ देखिए आप, यहाँ मैंने लिखा है कैल्शियम आयन और यहाँ मैंने लिखा है मैग्नीशियम आयन, ये है आपका पोटेशियम आयन। इन तीनों आयंस के जो सल्फेट हैं, जो फॉस्फेट हैं, जो बाइकार्बोनेट्स हैं, वो इसमें हम स्टडी करते हैं। और ये जो अकार्बनिक घटक है इसका काम क्या है, तो इन सब का काम मैं यहाँ लिख देता हूं। और यहाँ मैं लिखूंगा क्या, यहाँ लिखूंगा मैं पीएच कंट्रोल। ये बॉडी का पीएच कंट्रोल करने का काम करते हैं कौन? Inorganic component. जबकि ऑर्गेनिक कंपोनेंट क्या करते हैं? ऑस्मोटिक प्रेशर को जनरेट करना, एंटीबॉडी फॉर्मेशन में और ब्लड क्लॉटिंग में मेजर रोल अदा करना। और जो वाटर कंटेंट है वो ब्लड प्रेशर को तो मेंटेन करेगा ही करेगा, साथ में ब्लड का जो आयतन है उस आयतन को नियमित करना और अगर वाटर कम ज्यादा हो रहा है तो उसको ट्रांसपोर्ट करना। तो ये सारा काम ये तीनों के हमने देखे। इसके बाद में मैंने जो फोर्थ पॉइंट लिखा है वो लिखा है अदर्स में। और अदर्स में मैंने लिखा है कि बहुत सारे ऐसे कंपोनेंट्स इसमें मिलेंगे जिनका भी अपना मेजर रोल होगा। और ये बहुत सारे कंपोनेंट कौन से मिलेंगे, इसमें मैंने लिखा है 0.1% ग्लूकोज मिलेगा। और 0.1% जो ग्लूकोज है ये क्या काम करता है, ये न्यूट्रिएंट के रूप में काम करता है। और न्यूट्रिएंट तो आप जानते हो, हिंदी में इनको पोषक कहते हैं, तो पोषक पदार्थ के रूप में यूज होने वाला है कौन? ग्लूकोज। और ग्लूकोज जो पोषक पदार्थ के रूप में यूज होने वाला है इसकी मात्रा आपने देखी 0.1% है। इसके बाद में मैंने एमिनो एसिड्स लिखा है, इसका मान जो है 0.04% होता है। और जो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल है इनका मान 0.05% होता है।
लेकिन एमिनो एसिड्स हैं और फैटी एसिड्स है या ग्लिसरॉल है, इनका भी यूज किस रूप में होता है, न्यूट्रिएंट के रूप में, यानी पोषक पदार्थ के रूप में ये काम में आने वाले हैं। अर्थात जब प्रोटीन्स टूटते हैं या कार्बोहाइड्रेट टूटता है या मोनोमर्स टूटते हैं, अल्टीमेटली क्या है, उनसे एटीपी रिलीज होती है और एक प्राणी को काम करने के लिए हमेशा एनर्जी चाहिए। तो ये तीनों जो कंपोनेंट है, glucose, amino acids and fatty acids, also cholesterol, ये सारे क्या प्रोवाइड करवाते हैं, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाते हैं। तो ये प्लाज्मा में इन्वेड है। इसके बाद में और क्या मिलता है प्लाज्मा में? प्लाज्मा में ये सबसे अच्छी चीज़ है, आप देख रहे हो हार्मोन्स मैंने लिखा है, यानी हार्मोन्स किसे कहेंगे, एंडोक्राइन ग्लैंड्स जो सिक्रीट करती है अपने जो प्रोडक्ट, उन सबको हार्मोन कहते हैं और ये ब्लड में रिलीज किए जाते हैं। तो ये जो हार्मोन्स हैं और विभिन्न प्रकार की जो एंजाइम्स हैं, ये ब्लड के थ्रू ही टारगेट ऑर्गन तक पहुंचते हैं, ट्रेवल करते हैं ब्लड के थ्रू। इसीलिए तो हम ब्लड को रिवर ऑफ लाइफ कह रहे हैं। और रिवर ऑफ लाइफ जो मैं टर्म यूज कर रहा हूँ वो ब्लड के लिए कर रहा हूँ, लेकिन अगर और भी डीपली चलेंगे तो हम प्लाज्मा को रिवर ऑफ लाइफ कहेंगे। क्यों? क्योंकि ब्लड कार्पसल्स तो क्या है, फ्लोटिंग करती रहती है, लेकिन फ्लोटिंग किसमें करेगी, वो लिक्विड मीडियम है, और ब्लड का लिक्विड मीडियम क्या होता है, प्लाज्मा होता है। तो हम ये कहें कि हार्मोन्स और एंजाइम्स जो हैं वो किसमें बहते रहेंगे, किसमें ट्रेवल करते रहेंगे, वो प्लाज्मा में करते रहेंगे। इसके अलावा और क्या मिलता है प्लाज्मा में? प्लाज्मा में देखिए यूरिया है, यूरिक एसिड्स हैं, क्रिएटिन है, क्रिएटिनिन है, अमोनिया है, ज़ैंथीन है। ये सारे के सारे मैंने जो टर्म लिखे हैं ये सारे एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट हैं, तो इनको सबको एक्सक्रीट कर दिया जाता है। लेकिन ये ट्रेवल किसके थ्रू करेंगे, ये करेंगे आपके ब्लड प्लाज्मा के थ्रू। और अगर हम गैसेज की बात करें तो इसमें ऑक्सीजन, CO2, nitrogen, ये सभी प्रकार की गैसेज भी प्लाज्मा में ट्रेवल करती रहेंगी और इसी के थ्रू हमारे जो टारगेट टिश्यूज हैं, ऑर्गन्स हैं, जहाँ पर अनोक्सिया की स्टेज है या जहाँ पर ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड एक्यूमुलेट कर रही है, तो वहाँ से इनका ट्रांसपोर्ट जो है उसमें भी सहायक के रूप में प्लाज्मा होता है। तो प्लाज्मा को आप समझें कि इसमें जल होता है, कार्बनिक घटक होते हैं, अकार्बनिक घटक होते हैं और साथ में कुछ अन्य घटक होते हैं। ये सारा जो हमने देखा ये टोटल किसका अध्ययन हुआ, किसकी स्टडी हुई, हमारे प्लाज्मा की स्टडी हुई। प्लाज्मा के अगर फंक्शन के बारे में आपसे पूछा जाए तो इसके सभी कंपोनेंट के फंक्शंस के बारे में आप बता सकते हैं। एक बात आती है कि यहाँ हमने ब्लड की डेफिनेशन देखी, प्लाज्मा की डेफिनेशन देखी, लेकिन फिर भी एक चीज यहाँ पे छूट रही है। वो क्या छूट रही है भाई? वो छूट रही है यहाँ पर देखिए सीरम। एक चीज होती है सीरम। सीरम में जो प्रोटीन होती है उसी के आधार पर हम ब्लड ग्रुप को आइडेंटिफाई करते हैं। तो सीरम क्या होता है? तो सीरम को समझने के लिए आप एक चीज समझिए कि जो ब्लड होता है, इस ब्लड के अंदर से फाइब्रिनोजन को माइनस कर दो, ब्लड माइनस फाइब्रिनोजन, या फिर मैं ये कहूं कि प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजन को निकाल दीजिए तो क्या बनेगा, सीरम बनेगा। तो सीरम को अल्टीमेटली मैं ये भी कह सकता हूं कि भाई सीरम क्या है, तो मैं ये कहूंगा कि हमारे ब्लड का वो हिस्सा है जिसमें कि क्लॉटिंग प्रोटीन जो है वो बाहर निकाल दी जाती है। अर्थात सीरम एक ऐसा फ्लूइड है जिसमें ब्लड को क्लोट करने की पावर नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि उसमें ब्लड क्लोटिंग करने वाली जो प्रोटीन है, फाइब्रिन है, फाइब्रिनोजन है, प्रोथ्रोम्बिन है, वो नहीं होती। तो ब्लड में से फाइब्रिनोजन, फाइब्रिन, प्रोथ्रोम्बिन, इनको आप रिलीज कर दीजिए, बाहर निकाल दीजिए, तो रेस्ट ऑफ जो ब्लड बचेगा वो क्या बचेगा, सीरम बचेगा। और सीरम में जो प्रोटीन होती है, सीरम में जो प्रोटीन होती है उसी के बेस पर हम ब्लड ग्रुप को आइडेंटिफाई करते हैं, जो कि कार्ल लैंडस्टीनर ने दिया था। नेक्स्ट वीडियो जो होंगे उनमें हम ब्लड ग्रुप की डिटेल में स्टडी करेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक रहा क्या, ब्लड प्लाज्मा। आप और भी ज़्यादा वीडियो देखना चाहते हैं तो अपने साथियों को वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you.